अस्सलाम वालेकुम, welcome back to Progress Pioneer. मेरा नाम हसाम अयूब है। आज Photoshop की सीरीज़ में हम लोग देखेंगे Text Tool को। उसमें देखेंगे हम लोग हॉरिजॉन्टल Text Tool को, वर्टिकल Text Tool को, Text Tool की प्रॉपर्टीज़ को, और हम लोग एक पोस्ट भी बनाएंगे Text Tool को इस्तेमाल करते हुए। सो let's start it. तो ये हम लोग आ गए हैं अपने Photoshop के वर्क स्पेस पे। यहाँ पे मैंने ऑलरेडी एक डॉक्यूमेंट बनाया हुआ है twenty eighteen by twenty eighteen. तो यहाँ पे हम लोग अगर अपने टूल बार में हैं तो यहाँ पे हमारे पास लेफ्ट साइड पे टूल बार में यहाँ पे Text Tool आता है। अब Text Tool में बेसिकली हमारे पास चार तरह के Text Tool आते हैं, horizontal text tool, vertical text tool and vertical type and horizontal type. ये दो हम लोग इस्तेमाल नहीं करेंगे अभी, हम लोग इन दोनों पे अभी फोकस करेंगे। और हॉरिजॉन्टल Text Tool क्या होता है कि बेसिकली आप एक लाइन में हॉरिजॉन्टली कोई चीज़ लिखना चाहते हैं तो वहाँ पे ये जो है ना Text Tool काम आता है। तो यहाँ पे मैं Text Tool को इस्तेमाल करते हुए पहले हॉरिजॉन्टली अपना नाम लिखता हूँ, तो यहाँ पे हम लोग सेंटर में ले आते हैं। इसी तरह अब मैं हसाम लिखता हूँ वर्टिकली, तो यहाँ से आगे हम लोग वर्टिकल सेलेक्ट करेंगे। टेक्स्ट को लिखने के दो तरीके, एक हॉरिजॉन्टल एक वर्टिकल। अब यहाँ पे हम लोग बात करते हैं इनकी प्रॉपर्टीज़ में। अब इस पैराग्राफ में जो सबसे पहली चीज़ है वो देखते हैं कि इसका फ़ॉन्ट फैमिली कौन सी है, इसका फ़ॉन्ट फेस कौन सा है। तो उसको देखने के लिए एक हमारे पास यहाँ पे टॉप पे हमारे पास प्रॉपर्टी पैनल आ रहा है, एक हमारे पास यहाँ पे विंडोज़, विंडोज़ पे क्लिक करें, यहाँ पे आके आपके पास यहाँ पे पैराग्राफ का एक पैनल होता है, इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ, यहाँ पे आपके पास ये करेक्टर पैराग्राफ का पैनल एनेबल हो जाएगा। यहाँ पे ये देखें तो ये हमारे पास फ़ॉन्ट फैमिलीज़ आ रही हैं ये सभी, ठीक है। तो अभी हम लोगों ने जो फ़ॉन्ट फैमिली चूज़ की हुई है वो एरल ब्लैक है, ठीक है। तो यहाँ से आप जो सी चाहें फैमिली यूज़ कर सकते हैं। बाय डिफ़ॉल्ट काफ़ी ज़्यादा जो है ना हमारे पास Photoshop में फ़ॉन्ट फैमिलीज़ आती हैं। इसके बाद अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे इसका स्टाइल लिखा हुआ है कि ये रेगुलर है। बाज़ अभी मैं आपको एक ये देखें, इस फ़ॉन्ट फैमिली में हमारे पास यहाँ पे लाइट आ रहा है, ओब्लीक आ रहा है, रेगुलर आ रहा है, ओब्लीक आ रहा है। ओब्लीक का मतलब होता है इटैलिक। अभी मैं आपको एक एक करके दिखाता हूँ। ये मैंने सेलेक्ट किया तो ये देखिए जो हमारे पास टेक्स्ट था वो लाइट हो गया, उसका जो वेट था बेसिकली ये जो वेट था ना एक टेक्स्ट का वो लाइट हो गया। अब इसी तरह इसे मैं बोल्ड करता हूँ तो ये देखें इसका वेट बढ़ गया। बेसिकली हम लोग इसे आम ज़ुबान में बोल्ड एंड रेगुलर कहते हैं, लेकिन अगर टेक्निकल हम लोग Photoshop की टेक्निकल डिज़ाइनिंग की टेक्निकल ज़ुबान इस्तेमाल करें तो यहाँ पे इसे वेट कहते हैं, इसका वेट क्या है। तो यहाँ पे इसे रेगुलर वेट पे हम लोग रख लेते हैं, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन होता है कि ये जो दो लाइंस हैं, इन दो लाइंस के दरमियान जो स्पेस है, ये हमारे पास जो स्पेस है ये कितनी होनी चाहिए। यहाँ से अगर मैं इसे ऑटो पे सेलेक्ट करता हूँ तो ये देखें ये ओवरलैप कर के, तो यहाँ से हम लोग मैनुअली आके इसे सेलेक्ट करते हैं, हमारे पास ये 72 हम लोग सेलेक्ट कर लेते हैं, तो ये हमारे पास स्पेस जनरेट होगी। अगर हम लोग ज़्यादा करना चाहते हैं तो हम लोग मैनुअली यहाँ से टाइप कर सकते हैं, तो ये इस तरह स्पेस इंक्रीज़ हो जाएगी। अगर डिक्रीज़ करनी है तो सिंपली हम लोग इस तरह डिक्रीज़ भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम लोग हंड्रेड रहने देते हैं। इसके बाद आगे हम लोग चले तो यहाँ पे हमारे पास एक ऑप्शन आ रहा है कि एक करेक्टर से दूसरे करेक्टर के दरमियान कितनी स्पेस होनी चाहिए। तो यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो ये देखें यहाँ पे माइनस ही स्पेस है। अगर मैं स्पेस इंक्रीज़ करना चाहता हूँ तो यहाँ पे आकर मैं सिंपली टाइप करता हूँ ट्वेंटी, तो ये ट्वेंटी पिक्सल जो है ना word to word space increase हो जाएगी, sorry character to character increase हो जाएगी। यहाँ पे मैं नया करेक्टर लिखता हूँ, यहाँ पे इसकी मैं स्पेस रखता हूँ हंड्रेड, तो ये देखें ये स्पेस इसकी इंक्रीज़ होगी। इसे मैं ज़्यादा करता हूँ ताकि फोर हंड्रेड और एंटर, ये देखें। इसी तरह आगे हम लोग देखें तो ये स्ट्रेच है, ये वर्टिकल स्ट्रेच है, ये हॉरिजॉन्टली स्ट्रेच है। ये बेसिकली क्या होता है क्योंकि बाई डिफ़ॉल्ट ये हंड्रेड होता है। तो यहाँ पे ये देखें ये हमारे पास वर्टिकल स्ट्रेच है। वर्टिकल स्ट्रेच में क्या होता है कि यहाँ पे अगर हम लोग ये वर्ड को स्ट्रेच करना चाहते हैं तो ये देखें जैसे जैसे मैं यहाँ से इंक्रीज़ करूँगा ये वर्टिकली स्ट्रेच होता जाएगा। यहाँ पे मैं सिंपली से थ्री हंड्रेड करता हूँ तो ये देखें ये इस तरह स्ट्रेच हो जाएगा। इसी तरह अगर हम लोग हॉरिजॉन्टली इसे स्ट्रेच करना चाहते हैं तो यहाँ से आके हम लोग हॉरिजॉन्टली भी इसे स्ट्रेच कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आता है कलर, कि अगर आपने जो टेक्स्ट सेलेक्ट की है इसका कलर क्या सेलेक्ट करना चाहते हैं, तो यहाँ से अभी बाई डिफ़ॉल्ट ब्लैक है, तो यहाँ से मैं इसे कोई भी कलर दे सकता हूँ। ये देखिए यहाँ से आप कलर सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद नीचे हम लोग देखें तो यहाँ पे वही जो है ना वेट की बात हो रही है कि अगर आपने बोल्ड करना है तो बोल्ड पे क्लिक करते हैं, अटैलिक करना है तो इस पर क्लिक करते हैं। अब यहाँ पे ये देखें पहला वर्ड कैपिटल है और बाकी सभी वर्ड स्मॉल है, लेकिन मैं चाहता हूँ मेरा सारे का सारा टेक्स्ट जो है ना कैपिटल लेटर्स में हो जाए। तो उसके लिए क्या है, हम लोग सिंपली इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो ये देखें ऑटोमेटिकली हमारा सारे का सारा टेक्स्ट जो है कैपिटल हो गया। तो इसके बाद अगर हम लोग आगे आएँ तो यहाँ पे लास्ट पे हमारे पास होता है एंटी एलियास, ठीक है। इस पर अब हम लोग क्लिक करके इसे स्मूथ कर देते हैं। ये सेटिंग एक होती है, आप इसे स्मूथ रखें। अब हम लोग एक पोस्ट क्रिएट करते हैं। पोस्ट क्रिएट करने के लिए हमारे पास सबसे पहले पिक्चर होनी चाहिए, उसके बाद एक लोगो होना चाहिए और टेक्स्ट होना चाहिए। तो सिंपली हम लोग क्या करते हैं, हम लोग यहाँ से आके ये हमारे पास लोगो आ गया। इसके बाद यहाँ से हम लोगों ने पिक्चर ये इंपोर्ट की हुई थी, ये हम लोगों ने रखी हुई है। अब यहाँ पे हम लोग टेक्स्ट ऐड कर लेते हैं। तो ये हमारा मैसेज यहाँ पे हम लोगों ने टाइप कर लिया। अब इसकी हम लोग सेटिंग कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ से हम लोग सारी सेटिंग्स को रीसेट कर देते हैं।
तो यहाँ से आगे अब हम लोग इसे इंक्रीज़ कर लेते हैं साइज़ को। ये सिंपली हमारा टेक्स्ट आ गया। तो यहाँ पे हम लोगों ने ये सिंपल सी एक पोस्ट बना ली है। अब इसे हम लोग कैपिटल करने के बजाय यहाँ से इसे अनचेक करते हैं तो ये हमारे पास इस तरह ये एक डिज़ाइन आ गया। इसके बाद यहाँ पे हम लोग अपनी वेबसाइट का एड्रेस डाल सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे हम लोग लिखते हैं, हम लोग वेबसाइट पे जाके एक आइकॉन डाउनलोड कर लेते हैं। ये मैंने ग्लोबल आइकॉन एक डाउनलोड करना है। ये हमारे पास एक वेबसाइट है, यहाँ से हम लोग सिंपली ये आइकॉन डाउनलोड कर लेंगे। इस पर क्लिक करेंगे, इसकी पीएनजी पे क्लिक करेंगे और फ्री डाउनलोड पे क्लिक कर देते हैं। यहाँ से आपको फ्री आइकॉन्स मिल जाते हैं। यहाँ से मैं सिंपली इसे डाउनलोड कर लेता हूँ। डाउनलोड करने के बाद मैं ये Photoshop में इंपोर्ट कर लेता हूँ। तो ये हमारी एक पोस्ट तैयार हो गई है। तो आज के लिए इतना ही। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी। अस्सलाम वालेकुम।